हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग सब सही होंगे, अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं मटर के छोले। मटर के छोले हम बिल्कुल street style में बनाएँगे, जिस प्रकार हम स्ट्रीट में मटर के छोले खाते हैं तो ये छोले उसी प्रकार बनकर तैयार होंगे। तो आइए इस रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। मटर के छोले बनाने के लिए यहाँ पर हमने ले ली है मटर, और मटर को हमने ओवरनाइट भिगो कर रख दिया था। और अब हम इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे और वॉश करने के बाद इसे अच्छे से बिन लेंगे। मटर के छोले बनाने के लिए यहाँ पर इन्हें बॉईल कर लेंगे और बॉईल करने के लिए हमने एक प्रेशर कुकर ले लिया है और इस कुकर में हम मटर के छोले को ऐड कर देंगे। और अब हम इसमें इतना पानी ऐड करेंगे ताकि जो छोले हैं वो अच्छे से डूब जाए। अब हम इसमें ऐड कर देंगे स्वाद के अनुसार नमक और साथ में ही इसमें ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर और इसे अच्छे से चम्मच की सहायता से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसे कवर करके गैस पर रख देंगे। कुकर को यहाँ पर हमने गैस पे रख दिया है और इसके बाद इसमें एक विसल आने देंगे। जब एक विसल इस पर आ जाए, इसके बाद गैस की फ्लेम को लो कर देना है और लो फ्लेम पर लगभग हमें इसे पाँच मिनट तक पका लेना है। और इसके बाद हम इसके मसाले की प्रोसेस शुरू कर लेते हैं। तो मसाला बनाने के लिए यहाँ पर हमने ले लिए हैं दो टमाटर और साथ में दो मिर्च और थोड़े लहसुन की कलियाँ। इसी के साथ इसमें कुछ मसाले भी ऐड कर देंगे। यहाँ पर हमने ले लिया है एक चम्मच धनिया पाउडर और साथ में ले लेंगे हम इसमें थोड़ा सा मिर्च पाउडर, क्योंकि यहाँ पर हमने हरी मिर्चें ली हुई है। तो अगर आपको तीखा खाना ज़्यादा पसंद है तो आप अपने अकॉर्डिंग इसे कम ज़्यादा भी कर सकती हैं। और साथ में यहाँ पे ले लेंगे आधा चम्मच हमने ले लिया है जीरा पाउडर। इन सभी चीज़ों को हम मिक्सी जार में ग्राइंड कर लेंगे। छोले यहाँ पर हमने बॉयल करने के लिए रखे हुए थे तो छोले हमारे अच्छे से बॉयल होके तैयार हो चुके हैं। तो अब हम इसे भून लेते हैं। तो गैस पर हम एक कढ़ाई रख देंगे। कढ़ाई पे हमने लगभग दो से तीन चम्मच ऑयल ऐड कर दिया है और ऑयल को हमें गरम कर लेना है और गैस की फ्लेम को इसके बाद हमें लो कर देना है। अब हमने यहाँ पर ले लेना है प्याज। तो हमने यहाँ पर एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिया है इसमें और इसके बाद हम इसे चलाते रहेंगे और जब तक प्याज ब्राउन हो जाए इसको हमें इसी प्रकार भूनना है और गैस की फ्लेम को आपने हाई नहीं करना है। प्याज आपका थोड़ा ब्राउन हो चुका है तो इस स्टेज पर अब हम इसमें ऐड कर देंगे पिसा हुआ मसाला जो हमने तैयार किया हुआ था और गैस की फ्लेम हाई पर ही हमें इसे इस प्रकार भूनना है। कुछ देर जब हम इसे भून ले तो उसके बाद गैस की फ्लेम को आपने लो कर लेना है।
तो यहाँ पर देखिए जो हमारा प्याज और टमाटर है और साथ में जो मसाले हमने इसमें पिसे हुए डाले हुए थे, ये अच्छे से हमारे थोड़े भुन चुके हैं। तो इस स्टेज पर अब गैस की फ्लेम को आप लो कर ले और इसके बाद इसे लिड से कवर कर ले। लिड को हम निकाल लेते हैं और लगभग दो से तीन मिनट हो चुके हैं और यहाँ पर देखिए जो मसाले हैं वो बिल्कुल परफेक्ट भुनकर तैयार हुए हैं। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे बॉयल मटर के छोले और इसके बाद हम इसे करछी की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जितने भी जो मसाले हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाए और इसमें आप अपनी आवश्यकता अनुसार पानी कम ज़्यादा कर सकती हैं। तो यहाँ पर हम पहले छोले इसी प्रकार अच्छे से मिक्स कर लेने हैं और इसके बाद ही हम इसमें पानी डालेंगे। जितने आपको पानी की आवश्यकता है, आप उसके अकॉर्डिंग ही इसमें पानी ऐड करें। मटर के छोले हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं तो आइए इसे अब सर्व कर लेते हैं। I hope आज की जो रेसिपी है आपको बेहद पसंद आई होगी। अगर रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और साथ में इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। मटर के छोले यहाँ पर हमने सर्व कर लिए हैं और आप इसे अपने आवश्यकता अनुसार किसी भी चटनी के साथ या किसी भी सलाद के साथ ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ले ली हैं दो मिर्ची और साथ में हमने ले लिया है आधा कटा हुआ नींबू का टुकड़ा और साथ में ही प्याज ऐड कर दिया है। तो ये छोले बहुत ही अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.